निमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब्सक्राइब ने टाफ वर स्टूडी यूटीव चनल पर इस वीडियो में हम बात करेंगे एड़ेट जूनियर सिच्छक भाती को लेकर जो भी सम्मध्दी तब रहती हैं वीडियो को पूरा देखें साथ में वीडियो को लाइक कर दिया गया है आप सभी ने परड़ाम अपना चेक कर लिया होगा लेकिन अभी तक अगर आपने चेक नहीं किया है तो अफीशल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं कोई दिक्कत वर समझ से आ रही है तो उसको लेकर वहाँ पर आप सभी कि सारी जानकाई आपनी पिछ किन अगर आप इस वीडियो को शुरूर से लेकर अंत तक सुनते हैं तो इसके बाद आपको किसी परकार की कोई भी समस्या का सामना नहीं करना होगा जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि पिएन बी की तरफ से जब भरतिया टरवाई जाती हैं तो यहां पर सिप आपके जो नमबरें वह घोशित किए जाते हैं मतलब किसी परकार की ना तो कोई कट-ऊफ जारी होती है नाहीं कोई मेरिट लिस जारी होती है और नाहीं आप सुभी को यहां बताया जाता है कि कि कितने अब्वेर्दी को हम चैन करने वाले हैं जैसा कि मैंने आपको कईबर बताया भी है कि PNB के माध्यम से आपका परडाम घोशित होगा और जैसे ही आपका परडाम घोशित होता है उसके बाद में जो भी चैनित अब्यरती है 60-65 के उपर उन सभी की फाइल बेसिक सिच्छा परिसद को भेज दी जाती है जिसको हम लखनों कहते हैं CRT ठीक है अब उनके माध्यम से आगे की कारवाई शुरू की जाती है जो भी चैनित अब्यरती होते हैं अब चैनितों की जब बात की जाई है तो आप सुभी जानते हैं कि 60-65 के उपर लगबग 45,000 अब्यरती ऐसे जो क्वालिफाई किये हैं बहुत सारे अब्यरतियों के पर 45,000 के आसपास हैं उनको अब दुबार से आविदन करने का मोगा दिया जाएगा या फिर ऐसा कहें कि जो भी अब्यरती चाहे सारे का अध्यापक के अंदर या प्रदाना अध्यापक के अंदर 60-65 अगर वो क्वालिफाई कर गए तो उनको यहां से आगामी वेकेंसी में मत जैसा कि आपको याद होगा प्राथ्मिक सिच्छवरती के अंदर जैसा कि उनेतर जाशा सिच्छवरती निकली ती उसमें भी जिला आवंटन के लिए आप से प्रेफरेंस मांगी गई थी सेम कुछ ऐसा ही आपको इसमें भी देखने के लिए मिलेगा कि आपको दुबार से आविदन करने का मौका दिया जाएगा कई बार अव्रती ऐसे भी पूछते हैं कि सब्वार से आविदन होंगे तो क्या हमारे जो पिछली गलतिया हुई थे उनका हम सुधार कर सकते हैं बिल्कुल ऐसा नहीं होगा क्योंकि आविदन के अंदर आपको दो से तीन पॉइंट इसके अंदर क्या-क्या मांगा जाएगा इसको लेकर भी पीन पी के तरब से कोई जानकाई नहीं दी गई है क्योंकि पीन पी को खुद नहीं पता बेसिक जिच्छा परसत के पास जैसी इसकी फाइले पहुंच जाएंगी उसके माध्यम से उनकी तरब से एक सेडूल जानी किया जाएगा सेडूल के अंदर आपको बताया जाएगा कि तीन से चार दिन आपके आवेदन होंगे उस आवेदन की बीच में आपको क्या-क्या फिल करना इसकी जानकाई आप सभी को दी जाएगी इसके अलावा सभी छात्तों को आवेदन करने का मौका दिया जाएगा इसने भी अभ्यति यहां पर आवधिदन करते हैं उस आवधिदन के आधार पर जैसे कि 45 अभ्यति 65 पर क्वालिफई किये हैं लेकिन अगर 44 अभ्यति ने इसके लिए आवधिदन कर दिया तो 45 अभ्यतियों में से इसके बाद में आपकी अलग से नई कटॉफ बनाई जाएगी जो कि टोटल क्वालिफाई अब्वेर्थियों में देखने के लिए मिलेगी एक्जामबल की दोर पर कि सबसे ज्यादा 45,000 में अगर किसी अब्वेर्थि का गुडांग बनता है 80 तो एक उस अब्वेर्थि का चैन कर लिया जाएगा फिर नीचे आया जाएगा दूसरा अब्वेर्थि का बनता है 79 तो उसका यहां पर चैन होगा सेम नीचे आते आते 894 अब्वेर्थि का चैन होगा जो कि साय गर्द्याबक साथ में प्रदाना अध्याबक क्योंगे और जो भी अंतिम अब्वेर्थि का चैन होता है वो अंतिम कट ओफ इस भरती की घोशित होगी हाला कि PNP के मार्दियम से कट ओफ दुबारा नहीं बताई जाती लेकिन मैं आ तक आपको समझ में आ चुका होगा कि आगामी समय के अंदर SCRD के तरफ से एक नया कारिकर्म जादी किया जाएगा जिसके अंदर 60 65 से पिलस वाले सभी अव्याथियों को आविदन करने होंगे और जो भी अव्याथि आविदन करते हैं उस मैंसे उन सभी की मेरिट के आधा बात कर लेंगे तो यह तो दोस्तों बात हुजाती है आविदन तक की मैंने आपके साइस सवालों के जवाब दे दिए अब जैसा कि आप जानते हैं कि PNP के माधियम से रिक्तपरों की जानकाई मांगी जानकाई मिलने के बाद में कहाँ पर कितने पर खाली है किस विद्या के माध्यम से यह भी पूछा जाना था कि इस प्रोसेस में कितना लंबा समय लग सकता है जैसा कि आप जानते कि आपका परडाम कोशित हो गया है अब बेसिक इच्छा परिसत के माध्यम से उंबीद है कि अगले सब्ता आपके आविदन को लेकर पोर्टल खोल दिया जाएगा अगले सब्ता आविदन के लिए आप सभी की मांग की जाती है तो 2-3 दिन का समय मिलेगा और उसके बाद में जो भी अभ्वयति आविदन करेंगे उसके 3-4 दिनों के बाद में आपकी मेरिट लिस्ट जाधी हो जाएगी आसान बासा में कहा जाए तो आने वाले 10 दिनों के अंदर आपकी जो merit list है वो जादी करती जाएगी दस से बायर दिन का समय लगेगा total merit list को जादी होने में और merit list के अंदर उन्हीं अब्यरति का नाम होगा जो counselling करवाने जाएंगे क्योंकि आविदन करने वाले चातों की संख्या तो 44 जाद होगी लेकिन जो अब्यरति counselling के लिए जाएंगे वो merit list के आदार पर उनको बैठने का मौका दिया जाएगा अगर आपका नाम merit list में आता है तो हाला कि बहुत साथ चातों के मन में merit को लेकर भी सवाल है जैसा कि मैंने हमेशे आप सभी को कहा है कि आपके मन में अगर कोई सवाल होगा तो उसका answer आपको ओनाइन एड़ा फॉस्टी चैनल के माध्यम से ही मिलेगा तो merit से सब्मंदी जितने भी आपके सवाले कमेंट करेंगे आप सभी पूछ सकते हैं इन सभी की जनकरी आप सभी को दी जाएगी क्योंकि merit बनाने का जो काम होगा basic सिच्छा परिस्त के माध्यम से होगा जब वहाँ पर करने की फाइलें पहुंच जाएंगी उसके माध्यम से सारी जनकरी आप सभी को एक एक करके हमेशा देता होगा जैसे ही अधिकाईयों से मिलती है क्योंकि अभी तक जो आपकी merit बनने वाली है उसको लेकर मैं आपको बता दू कि आपकी जो भी कहने की 60-65% पर आप qualify करने के बाद में जितने number आप लेकर आए हैं उसका 60% इसके अलाबा आपकी academic का 40% उस 40 में से आपकी academic माल लीजिए कि 33 है या 30 है या 28 है या 24 है इसके अलाबा अगर देखा जाए तो लेकित पर इच्छा के अंदर 105 है उसका 60% आप से भी जोड़ेंगे टोटल को जोड़ कर आपका जो भी यहां बनेगा उसको गुड़ांक कहा जाएगा तो ऐसे मेरिट कैसे बनने वाली किस प्रकार बनेगी आगी कौन-कौन सी चीज़ों को फोलो किया जाएगा इसके बारे में जानकाई बेसिक सिच्छा के अधिकारियों के माध्यम से दी जाएगी क्योंकि अभी उनके पास फाइल नहीं पहुची है तो ऐसे में उनकी दब से बताया नहीं किया है लेकिन मैं आप सभी के लिए जल्द इसको लेकर एक एक करके सभी सवालों के जवाब दे दूँगा तो यहां तक साही चीज़े बिल्कुल किलियर हो जाती है कई चात्तों के मन में सवाल ये भी था कि मैरिट लिस्ट के अंदर क्या आरचन का पालन किया जाएगा तो कोई भी भरती हो आरचन की बिना तो पूरी होने से रही ऐसे मैं अगर बात की जाए मैरिट लिस्ट से सम्मदित जो भी जानकाई है मैंने आपको एक ही करके बता दिये लेकिन कुछ ऐसे सवालों के जवाबे को मैरिट कैसे बनाने वाले है इसको लेकर अधिकाईयों की तरफ से बताया जाएगा बिलकुल आरच्छन का आप सभी का पालन 100% देखने के लिए मिलेगा आरच्छन का पालन कैसे होता है वो आप सभी को बता होना चाहिए कि टोटल नमबर ऑफ सीटें कितनी है किस मतलब शैणी के अंदर कितनी सीटे आएंगी उसके आधार पर यहां से फॉलो किया जाएगा बहुत सा है कि आगे की संभून प्रकिया को लेकर आपको पूरी जानकाई होगी होगी बाकी शासना आदेश जाली होने के बाद में इसके बाद क्या क्या होने वाला है मेरिट को लेकर कट आफ के बारे में कांसलिंग को लेकर वो भी जानकाई है आप सभी को दी जाएंगी लेकिन व करना बिलकुल ना भूला है फिला है इस वीडियो के मध्यम से इतना ही थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो